नौजवानों को नशे से दूर हैने का संदेश देने के मकसर से लुधियाना में एक बॉडी बिल्डिंग चैंपिन्शिप का अगाज हो रहा है इस चैंपिन्शिप में पुर्शों के साथ महिलाए भी हिस्सा लेंगी इस चैंपिन्शिप का क्या लाब होगा यह तो आने वाला समय ही बता पाएगा मगर आयोजको का यह उप्राला काफी सरानिय कदम है आज की इस प्रेस कॉंफरेंस में आयोजको के साथ शेरू जैसे बॉडी बिल्डर भी वजूद रहे और उन्हों ने नौ जवानों को नशा छोड़ कर खेलों में भाग लेने की प्रेदा दी उनना दी मोटिवेशन नाल एक प्रोग्रम कराया जा रहे है ताकि साथा जेड़ा पंजाब दा यूथ है नशेज बड़े हो है उन्हों इस तो कट्डिया जावे वह आप दी बॉडी बिल्डिंग चलगे वदिया खाना खावे खुराग वदिया होवे ताकि साथा पंजा सब तो बड़ी प्रॉबलम पंजाब चाहां भी है जोड़ी बोट सपोर्ट करनी जाए दिया है रिहाबिलिटेशन क्लीनिक एक नशेडी नशा चाड़ देंदा लेगिन उस तो बाद उन्हों पदा नहीं की करना की है और पटक के बेरोजगार होके फिर उसी कामवाल लग जानता है जिते हो पहला निकल के आया ता सरकार नू प्लस प्राइवेट और्गनाइज़ेशन चैरिटेवल और्गनाइज़ेशन जड़ी इस फील्ड चे कम कार रही है उन्हानों आ मेरी अपील रहेगी कि डैफिनेटली कोई ना कोई अवेर्नेस प्रोग्राम होए जिच पुई नशा चड़न तो बाद तुसी नौजवानना नू गाइड करो कि यो किस दिशाच जान ताकि उस चीज तो यू नो बार निकल के आयो उस चीज वापस ना जाओ जिद्रों असी बॉंबे साथा इवेंट होया सी बिकॉज ऑफ दे ऑन रेकर्ड है गया मैं शेर भी क बार दूंगा संडे नू उन्हें तो लेके पंजाब तक कटो कट दस नौजवान एतना दे सीगे जिना ने नशा चड़के बॉडी बिल्डिंग वा लाया थे हुन्हों कॉम्पेटिटिटिव स्टेट चाइज कॉम्पीटेटर कंपीट कर रहे हैं अब साड़ी जड़ी प कर दो कर दो कर दो